ओम शांती बाबा ने कहा बच्चे आप बच्चों का बाप विश्य कल्यान कारी है तो आप बच्चों का कल्यान तो हर सैकिंड में है ही है ना बस आप सब कुछ बाप को दे दो अर्थात जो भी कीचड़ पट्टे है जो की इस दुनिया के हिसाब से बहुत वेल्यूबल है अब भविश्य अर्थात आने वाला कल अर्थात इस जन्म का भविश्य प्राप्तियों से भरपूर है किसी भी तरह की कोई कमी महसूस नहीं होगी हर तरफ से अर्थात शरीर से मन से धन से जन से भरपूर रहोगे अर्थात हल्दी वेल्दी और हैपी रहोगे बस बच्चे बाप को अपना मान अर्थात मेरा बाप है और है भी कौन अर्थात मुझसे ज़्यादा भाग गिशाली कोई नहीं यह मान सहजरीती परिवर्दन के प्रोसेस को पूरा करो हर समें हर हाल में बाप आप के साथ है बस आप मन बुध्धी से बाप के आगे समर्पन हो जाओ ज्यादा सोचो मत बच्चों के कल्यान के निमित में आ गया हूँ तो अकल्यान तो हो ही नहीं सकता बस बच्चे हलके रहो खुश रहो यहाँ वर्दान बाप ने बच्चों को दिया है देखो आप बच्चे इस समय स्वयम को सभी शक्तियों और गुणों से भरपूर कर अपने शरीर के मालिक बन फिर शरीर को चलाते हो आपका फुल अटेंशन स्वयम पर होता है कि मैं पावरफुल हूँ इस प्रकृती के बीच में रह प्रकृती को परिवर्तन करने वाला जिस कारण आप केवल अपने शरीर को तंदुरुस्ती ही नहीं रखते बलकि इसे हीरे जैसा बना लेते हो जिससे यहाँ पूरा विश्य ही परिवर्तन हो जाता है विश्य में केवल आप कुछ एक बच्चे ही हो जो यहाँ कार्य करते हो अर्थात बाप समान बनते भी हो और साथ ही साथ बाप परमात्मा पिता की महिमा के जो गायन है वो सिद भी करते हो बस बच्चे सोयं पर अटेंशन रखो हुआ ही पड़ा है अच्चा ओम शांती